स्वागत है आपका मेरे खास प्रोग्राम राजनीतिक गलियारा में। आज का मुद्दा है jyotiraditya scindia को लेकर। लगातार यहाँ पर उनका नाम काफी दिनों से सुर्खियों में चल रहा है। लगातार यहाँ पर कहा जा रहा है कि उनकी भी नाराजगी देखने को मिल सकती है, कहीं ऐसे हालात ना हो जाए jyotiraditya scindia के जिस तरीके से राजस्थान में सचिन पायलट के हुए हैं। तो चलिए वो तो एक अलग मुद्दा है, लेकिन यहाँ पर कुछ जानकारियाँ ये सामने आई हैं कि जब से यहाँ पर बैठक हुई थी शिवराज सिंह चौहान की, उसके बाद से जो नाराजगी देखने को मिली है सिंधिया की, तब से लगातार यहाँ पर सवाल पे सवाल उठ रहे हैं कि यार सिंधिया यहाँ पर अगर नाराजगी दिखाते हैं अपनी ही पार्टी को, तो क्या यहाँ पार्टी से बाहर हो सकते हैं या क्या पार्टी को छोड़ सकते हैं? ये भी एक मुद्दा यहाँ पर सामने आ रहा है। सामने ये भी आ रहा है कि क्या कांग्रेस में वापसी हो सकती है, क्योंकि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा जब मध्य प्रदेश पहुंची थी तो किस तरीके से यहाँ पर सिंधिया ने उनका स्वागत किया था। भले ही ट्वीट कर स्वागत किया हो, लेकिन स्वागत तो किया ही था। अब इस बात को लेकर भी यहाँ पर सवाल उठ रहे हैं। देखा जाए यहाँ पर उनकी पत्नी को लेकर भी महज दो से तीन दिन पहले जानकारी सामने आई थी, जब प्रियदर्शनी से पूछा गया था कि सिंधिया के लिए आप क्या सोचते हो आने वाले टाइम में, तो उन्होंने कहा कि मैंने पहले भी चुनाव प्रचार किया है, मैं आने वाले समय में भी चुनाव प्रचार करूंगी, लेकिन मैं कभी खुद यहाँ राजनीति में नहीं आऊंगी। तो यहाँ पर मुद्दे अभी भी बहुत सारे दिखाई दे रहे हैं कि कहीं पहले जैसे हालात ना हो जाए, कांग्रेस पार्टी को फायदा ना हो जाए नाराजगी की वजह से। तो मेरे साथ मेरे सहयोगी यहाँ पर मौजूद है दीपक और अबरार, तो इनसे सवाल करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार सिंधिया की नाराजगी के पीछे क्या बड़ा कारण हो सकता है, जिससे ये कयास लगाए जा रहे हैं कि भाजपा को छोड़ते हैं तो अब फिर कहां पर अपना बसेरा बनाएंगे। तो सबसे पहला सवाल मेरा दीपक से ही रहेगा। अगर देखा जाए यहाँ पर तो दीपक, लगातार उनकी नाराजगी जो बैठक में देखी गई थी, जिसको कोरोना का नाम दे दिया गया था, तो वो नाराजगी आखिरकार किस वजह से थी? क्योंकि एक तो बहुत बड़ा पद उनके पास है जो कहीं ना कहीं उन्हें जिम्मेदारी कांग्रेस में नहीं मिली, वो भाजपा में मिली, लेकिन आखिरकार वो खुद से क्या चाहते हैं भाजपा से?
देखिए, यहाँ पर अगर भारतीय जनता पार्टी की ओर रुख करें तो ऐसा नहीं है कि bjp उन्हें बड़े पद नहीं दे रही, बड़े पद मिल रहे हैं लेकिन वो मान सम्मान नहीं मिल रहा, क्योंकि कई बार bjp के समर्थक नेता विधायक कई बार उसी बैठक में सिंधिया को लेकर या बागी नेताओं को लेकर कुछ बातें कर जाते हैं। मान लीजिए आप कहीं किसी पार्टी में हैं, आप खुद उसका हिस्सा हैं, बड़े लंबे समय से उसका हिस्सा है, आप सीएम पद के दावेदार हैं, लेकिन अचानक से एक दिन एक नेता आ जाता है बागी होकर और वो आपका पद ले जाता है, यानी कि उसको कहते हैं कि इसको सीएम बना दो, तो बुरा आपको लगेगा, लाजमी सी बात है। तो ऐसे ही कई सारे नेता bjp में भी मौजूद हैं जो सिंधिया के आने की वजह से नाराज है। शिवराज भले ही खुश हो क्योंकि उनको तो सत्ता मिल गई, बैठे बैठाए सत्ता मिल गई। जब 2018 में चुनाव बिल्कुल पक्ष निष्पक्ष के हुआ था और हार वहां पर हुई थी bjp की, शिवराज सिंह चौहान हारे थे, तो उनको तो उम्मीद भी नहीं थी कि पाँच साल के बाद या बीच में हम कभी आ भी पाएंगे।
सिंधिया उनके लिए एक बड़ी उम्मीद के रूप में नजर आए और उन्होंने सत्ता में वापसी कराई। शिवराज को सीएम कुर्सी दी गई, सिंधिया को बड़े पद दिए गए, लेकिन वो बड़ा पद को इतना बड़ा भी नहीं, वो तो अपने कहीं ना कहीं राजनीतिक करियर में आज नहीं तो कहीं तो कल तो पा ही लेते। लेकिन अगर सिंधिया की काबिलियत देखी जाए, सरकार गिराना सरकार बनाना अगर उस, उनके हाथ में है तो सीएम क्यों नहीं बनाया जाता? उन्हें इस बात के सवाल उठते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि कुछ समाज के कारण की वजह से अगर इनको बना दिया सीएम तो ब्राह्मण समाज, ये समाज, वो समाज उनके खिलाफ होगा या उनके साथ होगा, तो वहां पर शिवराज ये सबको एक साथ लेकर चलकर जान, अगर जानते हैं। लेकिन अगर ऐसा ही था तो वो 2018 में सीएम अपने आप ही बन सकते थे। तो ये बड़ी वजह है कि अगर सिंधिया आए हैं तो कई सारे नेताओं को बड़ा नुकसान हुआ है और अगर सिंधिया जाएंगे तो उन्हीं नेताओं को फायदा भी होगा।
जी, तो यहाँ पर यानी कि कहा जा सकता है कि फायदा और नुकसान कहीं ना कहीं यहाँ पर नेताओं को देखने को मिलेगा। लेकिन अबरार, यहाँ पर बात की जाए विधायकों की, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि अगर सिंधिया भाजपा को छोड़ देते हैं तो वो ही जाएंगे, वरना जब कांग्रेस को छोड़ा तो सत्रह विधायक उनके साथ भाजपा में आए और भाजपा में जो विधायक है उनके वो नहीं जाएंगे उनके साथ। तो क्या यहाँ पर एक लालच है जो सिंधिया को नहीं, उनके विधायकों को वो लालच है, इस वजह से वो bjp पार्टी को नहीं छोड़ेंगे और सिंधिया को कहीं ना कहीं धक्का लगेगा?
देखिए, दरअसल jyotiraditya सिंधिया जिस वक्त जो है मध्य प्रदेश की सियासत में तमाम विधायकों के साथ बगावत की, तो वहाँ पर एक बड़ा मुद्दा था कि जिस तरीके से उनके चेहरे का इस्तेमाल किया गया विधानसभा चुनाव में, लगातार प्रचार प्रसार में उनसे काम लिया गया, लेकिन जब पद देने की बात आई तो कमलनाथ को आगे कर दिया गया। तो ये तमाम चीज़ें जो है उस वक्त मध्य प्रदेश की सियासत पर हावी हो गई और आखिरकार उसका नतीजा ये हुआ कि कमलनाथ को इस्तीफा देना पड़ गया, सत्रह विधायकों ने बगावत कर दी। और अभी की अगर बात की जाए तो ठीक वही स्थिति भारतीय जनता पार्टी में देखने को मिल रही है, क्योंकि jyotiraditya सिंधिया की जो आप कह सकते हैं यहाँ पर उनका जो जो राजनीतिक तौर पर जो उनका कद बढ़ाया गया है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, उनको bjp में शामिल हुए कुछ ही दिनों के बाद उड्डयन मंत्रालय सौंप दिया गया। तो कई ऐसे बड़े फैक्टर है जिस पर bjp के जो स्थानीय नेता है लगातार अपनी नाराज़गी का इजहार करते हैं और कहीं ना कहीं हाईकमान पर भी उनका नाराज़ होना एक तरीके से देखा जाता है, क्योंकि अभी की अगर बात की जाए तो amit shah जब ग्वालियर पहुंचे थे तो वो उनके घर पर भी गए थे। तो ये सारी चीज़ें दर्शा रही है कि दरअसल jyotiraditya सिंधिया अब कांग्रेस पार्टी की ही तरह भारतीय जनता पार्टी में भी अपने जो है एक तरीके से स्पेस को बनाने में कामयाब हो रहे हैं और हो सकता है कि वो शिवराज सिंह चौहान के लिए अच्छा ना हो भविष्य की राजनीति के लिए।
जी, आ, क्योंकि अगर यहाँ पर देखा जाए भारत जोड़ो यात्रा को, तो किस तरीके से राहुल गांधी जब मध्य प्रदेश पहुंचे तो उसके बाद यहाँ पर उनका स्वागत करने के लिए कमलनाथ गए थे, लेकिन जब ट्वीट यहाँ पर सामने आया jyotiraditya सिंधिया का कि आपका बहुत बहुत स्वागत है, उसको लेकर अलग अलग तरीके के यहाँ पर कयास लगने लग गए कि शायद ऐसा तो नहीं कि bjp से जो नाराजगी चल रही है उसकी वजह से कांग्रेस में वापसी हो। तो अगर दीपक इसी को लेकर मैं सवाल करूँ तो यहाँ पर कांग्रेस में वापसी को लेकर क्या ऐसा लग रहा है कि अंदरूनी तरीके से राहुल गांधी ने कहीं ना कहीं जरूर हो सकता है कि सिंधिया से बातचीत की हो या मुलाकात की हो, क्योंकि सिंधिया कितने मजबूत है ये बात राहुल गांधी अच्छे से जानते हैं और अगले साल चुनाव है, तो क्या लगता है कि सिंधिया कहीं ना कहीं राहुल गांधी का साथ देते नजर आ सकते हैं यहाँ पर bjp पार्टी से नाराजगी के चलते?
देखिए, कांग्रेस की जो आला कमान है जिसमें राहुल, सोनिया, खड़गे या प्रियंका की बात कर ले, ये अपने फैसलों पर तो चलते ही शायद पार्टी की दशा कुछ अलग होती है, दूसरों के फैसलों पर चलते हैं। जैसे गहलोत की अगर बात करें तो गहलोत के मुंह से दस बार सुनने को मिला कि जो नेता छोड़ कर गए उनका स्वागत है, जो नेता वापस आएंगे उनका स्वागत है, यानी उनको ये फर्क नहीं पड़ता कौन जा रहा है कौन आ रहा है। जैसे सचिन पायलट को लेकर भी निशाना साध देते हैं, लेकिन इसमें अगर सिंधिया को भी जोड़ा जाए तो ये बहुत लाजमी होगा, क्योंकि जितने बड़े बड़े नेता कम रहेंगे उतना उनका फायदा रहेगा। क्योंकि अगर सिंधिया रहते तो क्या पता कांग्रेस अध्यक्ष पद की लड़ाई में उनका नाम सामने आता, क्या पता यहाँ पर अनेक कई सारे बड़े पदों के लिए उनका नाम उठता। तो इन नेताओं की अहमियत तब बढ़ेगी जब बाकी नेता साथ छोड़ेंगे। अब मान लीजिए राजस्थान से पायलट चले जाएंगे तो गहलोत के टक्कर देने के लिए कोई है ही नहीं, उनके बचे हुए मंत्री हैं, तो वहां पर तो गहलोत सीधे तौर पर जीत जाएंगे। तो ऐसे कई सारे कांग्रेस में नेता हैं जो ये नहीं चाहते सिंधिया वापस आए, जो ये चाहते सिंधिया बीजेपी में ही रहे, क्योंकि वो सिंधिया की जगह को हथियाना चाहते, सिंधिया के अपने पद को हथियाना चाहते। जैसे कमलनाथ हो गए, वो क्यों चाहेंगे सिंधिया वापस आए, क्योंकि सीएम पद की दावेदारी तो उनकी थी और कांग्रेस पिछली बार दो हज़ार अठारह में जीती थी, और अगर सरकार गिरकर दोबारा बनी है बीजेपी की तो यहां पर तो सिंधिया की वजह से बनी है। तो सिंधिया को बागी, धोखेबाज, गद्दार कह के उनको बदनाम करके दो हज़ार आने वाले तेईस के चुनाव में फिर से यहां पर कांग्रेस अपनी सरकार बना सकती है। तो पार्टी में ऐसे लोग होते हैं, ऐसे नेता होते हैं जो कभी नहीं चाहते ऐसे नेता रुकें जो हमारा पद खाएं, हमारे हिस्सेदारी की जो कामयाबी है वो उनके क्रेडिट में जाए। तो ये बहुत कुछ होता है पार्टी के अंदर।
अब्राहम, मेरा सवाल यह है कि दीपक ने अपनी बात को रखा जहां पर उन्होंने शब्दों का इस्तेमाल किया है कि धोखेबाज, गद्दार, इस तरीके के, और ये शब्द कहीं ना कहीं जयराम रमेश ने गए थे जो इस वक्त काफी ज्यादा सुर्खी में बने हुए हैं राहुल गांधी के साथ भारत जोड़ो यात्रा में। तो अगर देखा जाए कि यहाँ पर गद्दार तक कह दिया, जब गहलोत ने पायलट को गद्दार कहा था तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक लताड़ लगी थी उनको। अब यहाँ जयराम रमेश ने सिंधिया को गद्दार कह दिया और कयास यह है कि सिंधिया यहाँ पर कांग्रेस में वापस जा सकते हैं। तो क्या राहुल गांधी को कुछ सोचना नहीं चाहिए कि आपकी पार्टी के इतने बड़े बड़े नेता इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं तो कितना ज्यादा नुकसानदायक हो सकता है और जनता को भी ये बात कितनी खलती होगी?
देखिए, दरअसल कांग्रेस पार्टी के भीतर जिस तरीके से गुटबाजी उफान पर है, आप देखिए चाहे वो शीर्ष नेतृत्व हो चाहे वो निचले स्तर के नेता हो, तमाम नेताओं के बीच कहीं ना कहीं गुटबाजी है। यहाँ पर आप देखिए सचिन पायलट और अशोक गहलोत को लेकर के भी मामला उसी तरीके से है, क्योंकि कुछ विधायक उनके साथ है तो कुछ विधायक अशोक गहलोत के साथ है। और जहाँ तक जयराम रमेश के बयान की बात है तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पर अपनी भड़ास को निकाल रहे हैं और अपने नंबर बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं कांग्रेस पार्टी हाईकमान के सामने। लेकिन आप देखिए कि यहाँ पर अभी कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी को इस बात को लेकर के चिंतन मंथन करना ही पड़ेगा कि अगर युवा नेता लगातार पार्टी को छोड़कर जा रहे हो तो उसके पीछे कोई बड़ी वजह होगी, क्योंकि कांग्रेस में परिवर्तन एक बेहद अहम अहम ज़रूरत है इस वक्त और कांग्रेस पार्टी को वो करना ही पड़ेगा। और मल्लिकार्जुन खड़गे इस बारे में पहले ही बता चुके हैं कि अब कांग्रेस पार्टी को जो आप कह सकते हैं रीडेवलपमेंट की ज़रूरत है और उसके लिए काम किया जा रहा है संगठन के स्तर पर।
जी, यानी कि कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो प्लानिंग तो बहुत सारी हो चुकी है कांग्रेस पार्टी में कि ये बदलाव करना है, वो करना है। कहा जा रहा है कि भारत जोड़ो यात्रा की वजह से छवि बदल रही है पार्टी की, लेकिन जब अगले साल अलग अलग जगह के विधानसभा चुनाव है शायद तभी पता चल जाएगा कि बदली भी है तस्वीर या नहीं बदली, क्योंकि इस बार के चुनाव तो हो चुके हैं। गुजरात में देखा हार का सामना किया, देख लिया हमने कि हिमाचल में जीत गई, लेकिन हिमाचल में जीत कोई बड़ी नहीं थी। लेकिन सवाल मेरा आप लोगों से भी यही है कि क्या आप चाहते हैं कि jyotiraditya scindia congress में वापसी करें? क्या jyotiraditya scindia की वजह से भाजपा को नुकसान और या कांग्रेस को फायदा हो सकता है? इस पर राय जरूर दीजिएगा और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।